Jujutsu Kaisen chapter number 266 finally हमारे सामने आ चुका है और इस चैप्टर के अंदर बहुत कुछ इंसेन हुआ है, जिस तरह हमेशा ही jujutsu kaisen में होता है। बहुत कुछ ऐसा है जिसकी हम एक्सपेक्टेशंस कर रहे थे, बहुत कुछ ऐसा है जिसकी हमने प्रेडिक्शन भी नहीं की थी। और साथ ही साथ इस चैप्टर के एंड में हमें Sukuna की एक नई उंगली दिखाई गई है, Sukuna की एक नई फिंगर जिसके पीछे एक पूरी की पूरी मिस्ट्री छुपी हुई है और पूरा का पूरा इंटरनेट इस वक्त इसी बारे में बात कर रहा है। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम सबसे पहले बात करते हैं चैप्टर की। चैप्टर की स्टार्टिंग होती है MEGUMI फुशिगुरु और यूजी इतादोरी से। यस, यहाँ पर यूजी इतादोरी MEGUMI फुशिगुरु के सोल से कनेक्ट कर पा रहा था अपने डोमेन एक्सपेंशन के अंदर। आगे हम लोग देखते हैं कि MEGUMI फुशिगुरु और यूजी इतादोरी आपस में बात करना शुरू करते हैं। MEGUMI फुशिगुरु यूजी को बताता है कि वो किस तरह अपनी बहन के लिए एक अच्छी दुनिया क्रिएट करना चाहता था, एक ऐसी वर्ल्ड क्रिएट करना चाहता था जिसके अंदर उसकी बहन को एक नॉर्मल लाइफ मिल सके, उसको जेनन क्लैन के अंदर ना जाना पड़े। और MEGUMI फुशिगुरु यहाँ पे बात क्लियर करता है कि उसके कोई बहुत बड़े सपने नहीं थे, उसके ड्रीम्स बहुत बड़े नहीं थे, वो बस एक अच्छी जिंदगी गुजारना चाहता था। इसी वजह से वो जुजुत्सु सोर्सरर बना, अपनी बहन के लिए उसने सब कुछ किया। लेकिन at the end of the day हुआ क्या, उसी की बॉडी के हाथों उसी की बहन को मार दिया गया। यहाँ पे हम लोगों को दिखाया जाता है कि यूजी भी काफी पेनफुली ये बातें सुन रहा था, क्योंकि यार यूजी भी अब वैल्यू ऑफ लाइफ को समझ चुका है, यूजी भी समझ चुका है कि हर इंसान का कोई जो रोल होता है वो किसी टूल की तरह पहले से तुम लोग ये नहीं कह सकते कि ये इंसान इस चीज़ के लिए बना है। हर किसी को अपनी लाइफ अपने तरीके से जीने का पूरा हक होता है। और यस, यूजी सारी बातों को काफ़ी पेनफुली सुन रहा था। आगे हम लोग देखते हैं कि इससे पहले यूजी और MEGUMI फुशिगुरु की ज़्यादा बातचीत होती, वहां पे बीच में Sukuna टपक आता है और Sukuna अपनी ओजी ट्रू फॉर्म में था। इसकी वजह थी क्योंकि Sukuna यहाँ पे हॉलो विस्कर बास्केट का यूज़ कर रहा था। हॉलो विस्कर बास्केट एक ऐसी कर्स टेक्निक है जो कि सिंपल डोमेन की तरह काम करती है, जो कि डोमेन को इनकाउंटर करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। इस डोमेन को इनकाउंटर करने वाली टेक्निक की वजह से, यानी हॉलो विस्कर बास्केट की वजह से, इस वक्त यूजी के डोमेन का इंपैक्ट Sukuna पर नहीं हो रहा, जिसकी वजह से Sukuna अपनी ट्रू फॉर्म को इस्तेमाल कर पा रहा है। आगे हम लोग देखते हैं कि यूजी और Sukuna की फिर से डोमेन के अंदर ही फाइट शुरू हो जाती है। दोनों एक दूसरे पे क्लिप्स एंड डिसमेंटल यूज करते हैं। आगे हम लोग देखते हैं कि हमारा रोमेन Sukuna ये बात मेंशन करता है कि वो अपने रिवर्स कर्स टेक्निक से अपनी कर्स टेक्निक को ही हील कर रहा है, लाइक गोजो सातोरो। जिस तरह गोजो सातोरो ने चैप्टर्स में, पिछले चैप्टर्स में जब Sukuna और गोजो की फाइट हुई थी, उस वाली फाइट के बीच में गोजो ने अपनी रिवर्स कर्स टेक्निक से अपनी कर्स टेक्निक को हील किया था, सेम उसी तरह से रोमेन Sukuna भी अपनी कर्स टेक्निक को हील कर रहा है। आगे हम लोग देखते हैं यूजी और Sukuna की काफ़ी ज़्यादा हैंड टू हैंड कॉम्बैट होती है। इन दोनों में काफ़ी ज़्यादा क्लीव्स एंड डिसमेंटल का यूज़ होता है, लेकिन यहाँ पर हर टाइम यूजी इतादोरी के मुकाबले में Sukuna को थोड़ी मुश्किल हो रही थी, क्योंकि उसको अपने दो हाथों से हॉलो विस्कर बास्केट को भी इस्तेमाल करना पड़ रहा था, वरना डोमेन का इंपैक्ट पड़ता। यहीं पर हम लोग देखते हैं कि दोबारा से यूजी इतादोरी MEGUMI फुशिगुरु के सोल से कनेक्ट हो पाता है। हम लोग देखते हैं कि यहाँ फुशिगुरु छोटा है, बच्चा है यहाँ पर, क्योंकि डोमेन के अंदर सब कुछ हो रहा है तो इसमें सारा इमेजिनेशन टाइप सिस्टम बना हुआ है, तो यहाँ पर MEGUMI फुशिगुरु थोड़ा छोटा है। और ये सीन अगर तुम लोगों को याद हो तो ये वही वाला सीन है जब गोजो सातोरू आया था तोजी को मारने के बाद MEGUMI को लेने के लिए, तो यस, ये वही वाला सीन है। यहाँ पर यूजी इतादोरी उसको पुशअप करने की कोशिश करता है, मगर वो कर नहीं पा रहा था बिकॉज उसकी आंखों से आंसू आ रहे थे और वो कह रहा था कि एक ऐसे बंदे को जो इतना ज़्यादा टूटा हुआ, उसके हाथ से उसकी बहन को मार दिया गया, उसकी बॉडी को यूज़ करके उसके सेंसे को मार दिया गया, उसको किस तरह पुशअप किया जाए। लेकिन यहाँ पर Megumi फुशिगुरु भी अपने आप को फोर्स करता है। आगे हम लोग देखते हैं कि Sukuna और यूजी में दोबारा से हैंड टू हैंड कॉम्बैट हो जाती है शुरू, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा ट्विस्ट आता है क्योंकि Megumi फुशिगुरु अब अपनी सोल को थोड़ा सा पुशअप करने लगा था। Megumi फुशिगुरु अपने सोल को दोबारा से गेट करने लगा था, जिसकी वजह से हमारे रुमेन Sukuna को काफ़ी मुश्किल आ रही थी। रुमेन Sukuna यहाँ पे मेंशन करता है कि उसने जो सोल को अपने सरपास करने वाला बाथ लिया था, अगर तुम्हें याद हो तो मांगा में काफ़ी पहले Sukuna ने जब Megumi फुशिगुरु की बॉडी को टेक ओवर किया था तो उस वक्त उसने एक बाथ लिया था। इस बाथ का असर अब आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहा है, जिसकी वजह से अब Megumi फुशिगुरु की बॉडी को Sukuna ज़्यादा टाइम कंट्रोल नहीं कर पाएगा। यही हम लोग देखते हैं कि थोड़े थोड़े शेडो हटने लगते हैं और हमारी Megumi फुशिगुरु की बॉडी आहिस्ता आहिस्ता बाहर आ रही थी। यहीं पर हम लोग देखते हैं कि यूजी और Sukuna के अंदर फिर से हैंड टू हैंड कॉम्बैट होती है। यूजी Sukuna पर क्लिप्स मार रहा होता है और Sukuna यूजी पे क्लिप्स मारता है। यहाँ पर हम लोग देखते हैं क्लिप्स का यूज़ करता है Sukuna, जिसकी वजह से यूजी इतादोरी के हाथ पर लगा हुआ एक कर्स टूल, जो कि लाल रंग का कर्स टूल है, वो टूट कर नीचे गिर जाता है, उसके टुकड़े हो जाते हैं। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि यूजी इतादोरी के हाथ की दो फिंगर्स गायब हैं, जो देख के लिटरली Sukuna भी काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाता है। और फिर यहाँ से सीन चेंज होता है और हम लोग को दिखाया जाता है कि Sukuna की एक फिंगर एक मिस्टीरियस प्लेस के ऊपर बंधी हुई है और यहीं पर ये चैप्टर एंड हो जाता है। अब हमें नहीं पता कि Sukuna की फिंगर क्यों यहाँ पे बंधी हुई है, कौन सी वजह है कि यूजी इतादोरी के हाथ की दो फिंगर्स गायब हैं और यार अब क्या होने वाला है Jujutsu Kaisen की मांगे में आगे, इसकी प्रेडिक्शन करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन एंड के अंदर एडिटर ये comment करता है कि अब ये बैटल अपने क्लाइमैक्स के अंदर आ चुकी है। इसी के साथ मैं ये भी बता दूं कि नेक्स्ट वीक कोई ब्रेक नहीं आएगी। 22 अगस्त को तुम्हारा नया चैप्टर आ जाएगा Jujutsu Kaisen का, जिसके साथ हमारी वीडियो भी आ जाएगी। तो उसके लिए मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर देना। इस वीडियो के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय।